पास भी पैतृक संपत्ति है तो पैतृक संपत्ति है तो आपको जो है ना कुछ अधिकार प्राप्त है, और वो जो अधिकार अब प्राप्त है वो है कानूनी नोटिस का अधिकार। क्या होता है पैतृक संपत्ति? आखिर ये पैतृक संपत्ति जो है पे जो अधिकार प्राप्त है, इससे आपको क्या फायदा होगा? खुद जो है कमाई हुई संपत्ति, अब ये कैसे अधिकार प्राप्त होगा? माँ का अधिकार अलग होगा, इसमें जो है नियम, क्या नियम है, मतलब माँ का जो अधिकार है वो अधिकार जो है अलग होगा और वो कौन सी संपत्ति होगी, संभालने का भी जिम्मा होगा और बेचने से पहले राय लेना होगा। तो किससे राय लेना होगा, ये बेहद सबसे जरूरी इंपॉर्टेंट बातें हैं कि आखिर ये सारा जो नियम है, सारा जो कंडीशन है, ये कब लागू होगा, क्यों लागू होगा और कैसे लागू होगा। देखें, अगर आप नहीं जानते हैं कि पैतृक संपत्ति क्या है, तो पैतृक संपत्ति जो है यानी ये भी जो है एक तरह से संपत्ति ही है, जैसे आपके जमीन जायदाद जायदाद जो आपको अपने पूर्वज से प्राप्त है, और कोई भी संपत्ति किसी का भी, आज आप कोई संपत्ति आपके पास है और चार पीढ़ियों के बाद वो संपत्ति पैतृक संपत्ति कहलाता है। ठीक है, आज आपने क्या किया, आपने एक मकान को खरीदा है ना, मकान को खरीद लिया, ठीक है, खरीद लिया। अब इसका जो चार पीढ़ियां होगा ना मकान का खरीदने का, चौथा पीढ़ी के लिए आपका मकान जो बन जाएगा वो पैतृक संपत्ति बन जाएगा चौथे चौथे पीढ़ी वाले को। तो ये होता है पैतृक संपत्ति। तो पैतृक संपत्ति में जो है जो हक होता है वो जन्म से प्राप्त होता है सभी को। पैतृक संपत्ति जो है वो हक जो होगा वो जन्म से प्राप्त होगा। अब यहाँ पर जो है जो कानूनी नोटिस का अधिकार है ये कह, क्या कहता है कि देखें, कोई भी पैतृक संपत्ति अगर है, है ना, अब है कि इसमें क्या कि घर का मान लेते हैं घर का जो मेन मेंबर है वो लेते हैं घर का जो मेन मेंबर है वो क्या कर रहा है कि वो हक देने से इनकार कर रहा है। हक अगर देने से जो है ना इनकार कर रहा है तो आप जो है क्या कर सकते हैं उस केस में, है ना, हक देने से अगर इनकार कर रहा है ना तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं? तो आपके पास बहुत सारा विकल्प है। देखें, ये अगर आपको हक नहीं दे रहा है तो आप कानूनी नोटिस भेजेंगे, लेकिन अगर आपको हक प्राप्त हो जाएगा, यानी आपका एक दस्तावेज तैयार हो गया, उस पर आपका संपत्ति जो है, है ना, वो अलग हो गया, तब आपकी वो खुद की कमाई हुई संपत्ति बन जाएगी। यानी अभी आपको क्या करना है, अगर हक नहीं मिल रहा है, जो हक है वो नहीं प्राप्त हो रहा है, तो आपको एक यानी क्या करना है कि एक नोटिस भेजना है। किस लिए? हक को प्राप्त करने के लिए। मान लेते हैं कि घर का सदस्य है कोई लालच किसी को उत्पन्न हो सकता। अब वो सोच रहा है कि नहीं देंगे हक, तो बहुत सा देखें, हक तो अगर आपका अधिकार है तो आपको तो मिलेगा ही, तो आप विकल्प क्या बचता है? आज इतने मामले कोर्ट में जो है, कारण क्या है? विवाद उत्पन्न हुआ, विवाद अगर उत्पन्न हुआ तो आपको कानून का सहारा तो लेना ही पड़ेगा, तो आपको नोटिस तो भेजना ही पड़ेगा। लेकिन ये जो है कि यानी अगर कोई इनकार करता है तो नोटिस भेज सकते हैं, आपको अपना अधिकार प्राप्त होगा। और वो अधिकार जो प्राप्त होगा, जो भी आपका शेयर होगा, जो भी हक, आपका हक होगा, वो आपकी खुद की कमाई या बोल सकते हैं कि आपका संपत्ति जो होगा वो अर्जित बन जाएगा। मतलब आपका जो शेयर है अगर आपको कानूनी तरीके से प्राप्त हुआ या आप खुद जो है एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट बनाकर जो है अपनी संपत्ति को डिवाइड कर लिए हैं, तो वो अब खुद की कमाई हुई संपत्ति आपका बन जाएगा। अब रहा यहां पर कि मां का अधिकार, देखें मां का अधिकार जो है अपने पिता से, अपने पिता से जो है अगर उनको संपत्ति प्राप्त है, है ना, प्राप्त है, तो उस केस में क्या होगा? होता है जैसे कि आपके जो नाना है उनसे उनको संपत्ति प्राप्त है, तो माँ के जो पिता होंगे उनसे उनको अधिकार प्राप्त है, तो उस केस में जो संपत्ति होगा वो पैतृक संपत्ति है ना, पैतृक संपत्ति जो है वो नहीं माना जाएगा, ये आप समझ लें, ठीक है। तो माँ से जो है, माँ जो अपने माँ को अपने जो है पिता से अगर संपत्ति प्राप्त हुआ तो वो पैतृक नहीं है, कोई भी जो उत्तराधिकारी है ये जाके दावा नहीं कर सकता है कि मुझे माँ जो है मेरा हक दे दो, है ना, या आप माँ के ऊपर कोर्ट का नोटिस भेज करके जो हक नहीं ले सकते, इसलिए कि माँ का जो संपत्ति है वो उनको अपने पिता से मिला। आप जो दावा कर सकते हैं, आप जो कानूनी नोटिस भेज सकते हैं, वो अपने पिता, अपने दादा, पिता, अपने दादा, अपने परदादा की संपत्ति जो है उस पे आप अपना दावा पेश कर सकते हैं। माँ के संपत्ति, माँ का जो हक है उस पे आपका दावा जो है वो गलत होगा, वो दावा जो है वो सही नहीं होगा, ठीक है। अब यहां पर जो ये महत्वपूर्ण है कि संभालने का जो जिम्मा होगा, मतलब क्या होता है कि घर के जो मेन सदस्य हैं, आप क्या बोलते हैं, घर के वो मुखिया हैं, है ना, पूरा घर उन पे जो है यहाँ पर वो डिपेंड है कि वही एक तरह से घर चलाते हैं, घर के मालिक आप कह सकते हैं, मुखिया हो गया, है ना, या घर के वो मालिक हैं। तो घर के मुखिया या जो मालिक होंगे ना, तो अगर उन जो संपत्ति, ये पूरी जो संपत्ति आप देख रहे हैं, इस संपत्ति का जो है देख रेख करने का जो है, देख रेख करना, संभालना, ये सारा जिम्मा जो होगा वो घर के मुखिया का होगा। लेकिन जब मालिकाना हक की बात अगर हो तो उसमें जितने भी उत्तराधिकारी हैं, है ना, उत्तरा जो अधिकारी हैं, सबका जो हक होगा, सबका हक बराबर होगा। मतलब कोई परिवार में जो है मैन है, बड़ा भाई है, पिता है, तो वो उस पैतृक संपत्ति को उनको संभालने का जिम्मा, पूरी संपत्ति का वो मालिक नहीं है, मतलब उनको देख रेख करने का जिम्मा है और पूरी संपत्ति को वो बेचने का अधिकार नहीं है। तो बेचने का अधिकार किसको होगा? तो देखें, बेचने से पहले अगर संपत्ति को कोई भी पैतृक संपत्ति को अगर बेचा जाएगा तो बेचने से पहले जो है ना, अब राय विचार लेना जरूरी है। किससे राय विचार लिया जाएगा? तो राय विचार होगा कि ठीक है, बेचने से पहले जो राय लेने वाली बात है ना, तो राय लेने में कौन कौन आएगा, है ना। अगर दो भाई है तो एक बहन है तो भाई जो है, भाई जो है, भाई से राय विचार लेना होगा, है ना। चाचा है तो चाचा से राय विचार लेना होगा, बहन है तो बहन से राय विचार लेना होगा। तो ये सब है ना। अगर इसके अलावा कोई बेटा है तो बेटा से राय विचार लेना होगा, बेटी है तो बेटी से राय विचार लेना होगा। तो इसलिए कि पैतृक संपत्ति पे सभी का जो अधिकार है समान अधिकार है, है ना, समान अधिकार है। अब ये जो है ना, अगर आप अब पैतृक संपत्ति को बेच रहे हैं तो इनका राय विचार लेना बेहद जरूरी है, इन सभी को सपोर्ट करना बेहद जरूरी है। अगर नहीं करते हैं तो जो दस्तावेज तैयार हो रहा है वो हंड्रेड परसेंट जो है वो सही नहीं होगा, सही नहीं होगा। मतलब अगर आप किसी से जमीन खरीद रहे हैं एक भाई से, दूसरा भाई को उससे दिक्कत है, आपको लग रहा है कि आपका डॉक्यूमेंट हंड्रेड परसेंट सही है, आपका जो है वो सेल डीड तैयार हो गया, आप गवर्नमेंट को टैक्स दे, टैक्स देना भी शुरू कर दिए, लेकिन फिर भी जो है कानूनी तरीके से आपका डॉक्यूमेंट हंड्रेड परसेंट सही नहीं माना जाएगा। इसलिए कि जो प्रॉपर, प्रॉपर्टी है यहाँ पर पैतृक संपत्ति है, उस पे सभी का अधिकार है और सभी के द्वारा जो है अगर किसी के द्वारा आपत्ति दर्ज किया गया तो आगे भविष्य में भी आपको समस्या उत्पन्न हो सकता। तो ये सभी जो अधिकार है, कानूनी नोटिस का अधिकार हो या जो है एक तरह से जो अर्जित संपत्ति बनाने का अधिकार हो। अब इसमें क्या होगा कि जब ये संपत्ति को आप डिवाइड कर देंगे, सारा जो भाई हैं, बेटे हैं, बेटी हैं, सबका एक तरह से ये हक भाई का हो गया, है ना, ये जो है बहन का हो गया, ये बेटा का हो गया, है ना, ये पिता का हो गया, तो ये सब सबका जो है ना हक अगर अलग हो गया तो ये संपत्ति इनकी खुद की कमाई बन जाएगी और ये इसको बेच सकते हैं। मतलब कोई भी अपना, अब इस भाई को जो इनका भाई है, इनके बच्चे अब हैं ही नहीं, तो उत्तराधिकारी, नया उत्तराधिकारी कोई जन्म ही नहीं लिया है, तो जो भाई का के नाम पर प्रॉपर्टी को ट्रांसफर किया गया उस पर उनका सिर्फ अधिकार होगा।
ये बात आप समझ लें। मतलब ये जो संपत्ति है ना, उस पर सिर्फ उनका अधिकार होगा, वो बेच सकते हैं, वो किसी को दे सकते हैं, वो उन पे डिपेंड करता है। बहन के नाम प्रॉपर्टी हो गया अगर, तो बहन अगर चाहे किसी एक भाई को प्रॉपर्टी देना तो संभव है, दिया जा सकता है। बहन चाह रही है कि पूरी संपत्ति को वो ना लेना चाहे तो वो भी संभव है, वैसा भी किया जा सकता है। भाई भी अगर चाहे कि पूरी संपत्ति में अगर वो हक नहीं लेना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं। लेकिन ये सारा पॉसिबल तभी है जब आपकी संपत्ति को एक जो है रजिस्टर्ड तरीके से जो है डिवाइड किया गया है, मतलब एक डॉक्यूमेंट तैयार किया गया जिसको रजिस्टर्ड कराया गया। मतलब मौखिक तौर पे अगर जो भी कार्य किया गया, तौर पे अगर जो भी कार्य किया गया उसका मान्यता यहां पर नहीं होगा। तो ये हैं कुछ पैतृक संपत्ति के नियम जो आपके लिए जानना बेहद जरूरी था। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में।